मिड कैप में मेगा एक्शन, बड़े एक्शन कहाँ दिख रहे हैं, आपके सामने वो स्टॉक्स भी रखेंगे और उस पर रणनीति क्या बनाए ये भी हम आगे चर्चा करेंगे। तो ये तीन स्टॉक्स अभी हम आपके स्क्रीन पर अब आपके सामने लेकर आएंगे। पहला तो है रेप्रो इंडिया। आज स्मॉल कैप और Midcap Stocks में हम देख रहे हैं नतीजों के चलते दमदार एक्शन है। रेप्रो इंडिया सात दिनों में करीब चालीस परसेंट की दौड़ लगा चुका है। यहाँ पर फंड एक्शन हुआ है एक, आगे हम इस पर चर्चा भी करेंगे। बड़े एच एन आई बाइंग भी यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, जिसके चलते केवल दो दिनों में ही उनतीस तीस परसेंट की तेजी यहाँ पर देखने को मिल चुकी है। वहीं दूसरी तरफ एस्ट्रल पॉली, यहाँ पर भी शानदार नतीजे और हमने देखा मुनाफे में उछाल है, मार्जिन में बड़ा उछाल है, जिसके चलते एस्ट्रल पाइप्स भी इस वक्त मजबूती के साथ कारोबार कर रहा है। वहीं एक और भी नतीजे आए थे स्किपर, कल बाजार बंद होने के बाद और नतीजों के बाद हम इस स्टॉक में भी अच्छी खरीदारी देख रहे हैं। आय में उन्नीस परसेंट की बढ़ोतरी, कामकाजी मुनाफा सोलह परसेंट बढ़ा कंपनी का। तो ये कुछ मिड कैप में धमाकेदार एक्शन वाले स्टॉक्स, इनमें क्या करें हम आगे समझेंगे। लेकिन इसके अलावा, इन स्टॉक्स के अलावा और कहां पर एक्शन दिखाई दे रहा है मिड कैप के मिड कैप स्पेस में मौजूदा हालात क्या हैं, ये बताने के लिए वामाक्षी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। वामाक्षी, गुड आफ्टरनून, बताइए।
जी बिल्कुल, शुरुआत करते हैं हम कुछ टॉप गेनर्स के साथ। तो हम देख रहे हैं काफ़ी अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है एस्ट्रल में। यहाँ पर कंपनी की तरफ से नतीजा आए थे, मार्जिन्स में सुधार आया और इनफैक्ट उनका जो सेगमेंट्स है वो भी, उनका जो टॉप लाइन है या ईबिटा है, ये सारे ही रिकॉर्ड हाई पर है और इसी के चलते ये स्टॉक में हम काफ़ी अच्छी तेज़ी देख रहे हैं। इसके अलावा ट्राइडेंट में हम देख रहे हैं कि आज करीब सात प्रतिशत की तेज़ी नज़र आ रही है। new india assurance और aurobindo फार्मा में भी करीब पाँच प्रतिशत की तेज़ी नजर आ रही है। खैर ये तो होगा टॉप गेनर्स। अब बात करते हैं हम कुछ टॉप लूजर्स की। तो जिंदाल स्टील हम देख रहे हैं आज ये स्टॉक में दबाव बना हुआ है, दो प्रतिशत से अधिक टूटा है ये स्टॉक। zf commercial में भी करीब वन एंड हाफ परसेंट की गिरावट नजर आ रही है। ए बी एफ आर एल और uno minda भी आज लाल निशान में कारोबार कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हम कुछ स्पेसिफिक थीम्स पर फोकस करते हैं तो आज डिफेंस स्टॉक्स पर नजर डालिए, काफ़ी अच्छी तेज़ी नजर आ रही है। कल भी डिफेंस स्टॉक्स फोकस में थे फोर्थ पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट को लेकर, और आज भी स्टॉक में हम देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छी तेज़ी नजर आ रही है। मैस्काउ डॉक्स करीब आठ प्रतिशत की तेज़ी के साथ कारोबार कर रहा है। मिश्र धातु निगम, भारत डायनामिक्स जैसे स्टॉक्स में भी हम देख रहे हैं काफ़ी अच्छी तेज़ी नजर आ रही है।
हम्म ओके, तो ये कुछ स्टॉक्स हैं, सेक्टर स्पेसिफिक एक्शन अभी आ, हम आपको बता रहे थे। वामाक्षी, इसके अलावा ये भी बताइए खबरों वाले शेयर्स कौन कौन से हैं?
जी बिल्कुल, शुरुआत करेंगे हम सोना बी एल डब्ल्यू के साथ। हम देख रहे हैं कि कंपनी ने एक टेक्नोलॉजी लाइसेंसिंग अग्रीमेंट साइन किया है इक्विप मेक के साथ। ये एक यूएस बेस्ड टेक्नोलॉजी कंपनी है जो इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन्स डेवलप करती है। तो ओवरऑल इसी के चलते हम देख रहे हैं कि सोना बी एल डब्ल्यू फोकस में है, मगर यहाँ पर हम हल्की सी तेज़ी देख सकते हैं। हालांकि स्टॉक थोड़ा फ्लैट कारोबार कर रहा है।
इसके अलावा अगर हम देखें तो एसकेएफ इंडिया भी फोकस में है। हमने देखा था कि 15 मई को कंपनी ने एक शेयर होल्डर्स अग्रीमेंट एंटर किया है क्लीन मैक्स टायो प्राइवेट लिमिटेड के साथ। वो फुली अक्वायर वो fully paid up equity shares acquire करने वाले हैं करीब 26,000 जो करीब 26 परसेंट रिप्रेजेंट करते हैं इन्वेस्टी फर्म के टोटल इशूड और पेड अप शेयर कैपिटल को। तो इसी के चलते एसकेएफ इंडिया भी फोकस में, यहाँ पर भी ये स्टॉक हल्की तेजी के साथ कारोबार कर रहा है।
ठीक है, तो ये कुछ खबरों वाले शेयर्स हैं जिनके चलते एक्शन इस वक्त दिख रहा है। Vamakshi, thank you so much ये सारी डिटेल्स देने के लिए। तो इस वक्त का करंट एक्शन कैसा है ये हमने आपके सामने रखा है, एक एक करके इन पे चर्चा भी करेंगे। मानस, सबसे पहले तो बात करते हैं आज रेप्रो इंडिया की। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छी मजबूती है और पिछले दो दिनों में ही अगर देखें तो स्टॉक लगभग लगभग उनतीस से तीस परसेंट की तेज़ी दिखा चुका है। बड़ी H N I players H N I investment की बात की जा रही है। कुछ फंड एक्शन हुए थे यहाँ पर। हमारे दर्शकों को बता दें कि माधुरी केला अब यहाँ पर निवेश कर चुकी हैं। करीब करीब 3.75 परसेंट का स्टेक इन्होंने यहाँ पर लिया हुआ है और इसके अलावा और भी कुछ बड़े नाम हैं, आशीष कचौलिया जैसे बड़े नाम हैं जो कि इसमें अपना निवेश बनाए रखे हुए हैं। चौथी तिमाही के नतीजे भी काफ़ी स्ट्रांग थे और आगे भी काफ़ी अच्छे बिजनेस ग्रोथ की बात की जा रही है रेप्रो इंडिया के लिए। इस वजह से ये स्टॉक लगातार फोकस में बना हुआ है। आ, मानस, आपका क्या व्यू बन रहा है इस पर? वैसे तो छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप शेयर है एक, लेकिन आ, अभी ये जो तेज़ी दिखाई दे रही है काफ़ी ज़्यादा चल चुका है। मौजूदा levels पर एंट्री करने की राय देंगे या फिर अभी थोड़ा अवॉइड करेंगे इस स्टॉक को?
देखिए, पिछले दो दिनों के वॉल्यूम्स को छोड़ दे तो उससे पहले स्टॉक में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम्स नहीं होते थे, तो मैं निवेश करने की या तो ट्रेडिंग करने की सलाह नहीं देता स्टॉक में। लेकिन क्योंकि एक ब्रेकआउट 520 530 के ऊपर देखने को मिला है, जिसके टारगेट 640 और 660 की रेंज में आते हैं, तो अगर आपके पास ऑलरेडी लॉन्ग पोजीशन बनी हुई है तो आप बने रह सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए 490 के नीचे स्टॉप लॉस जरूर लगा के रखिए। अगर उसके नीचे जाए तो आपको अपनी लॉन्ग पोजीशन से निकलना पड़ेगा। ऊपर की तरफ 640 तक के टारगेट पॉसिबल है।
हम्म ओके, तो रेप्रो इंडिया पर ये राय, मौजूदा अगर आपकी होल्डिंग है तो आगे के टारगेट्स भी आपको दिखा दिए गए। फिलहाल फ्रेश एंट्री करने की राय या कुछ ट्रेड करने की राय इस वक्त नहीं आ रही है। अगर आप होल्ड करें तो अभी फ़िलहाल होल्ड करके रख सकते हैं स्टॉक को, क्योंकि अभी तेज़ी दिखना शुरू हुई है। हालांकि कंपनी पर और कंपनी के फंडामेंटल्स पर हमारी नज़र बनी हुई है, इससे जुड़ा कोई भी अपडेट अगर आता है तो वो हम आपके सामने रखेंगे। फिलहाल नज़र रखिए इस पर।